हेलो सास्री काल बाई आज दानो दास्दा अपनी हिस्ट्री मतलब की की करना पें दा है यह दो बोतलां पर लिया ने मतलब यह दो बोतले पर लिया मैंने तीसरी लोड कर रहा हूं तीनों में डिफरेंट टाइप का वेट वर रहा है मैंने एक नियर अबाउट आठ सो ग्राम के पास आज पास होगी एक साथ सो ग्राम और एक छेस्सों ग्राम ठीक है लाग लाग इसके अलावा मेरे पास आइरन बॉल है तो आए उठना हो गए तो सेशन है आज आपको पता हूंगा आइरन बॉल और थोड़ा रनवे फ्लो थ्रोस क्या क्या करना है मतलब एक तकरीवन तकरीवन मेरा व्लॉग टाइप कहलो व्लॉग व्लॉग तो मैंनों वैसे कहना पसांद नहीं मतलब एक छोटी मोटीजी वीडियो बना रहे हैं तो आप लोग देख़ना तुसी सारे देखना क्योंकि मैं पंजाबी हिंदी हिंदे आज़ी मिक्स कार्या हैं विकास आफ बउत यह नों हिंदी संजनी हैं और बहुत आणू पज़ाबी संजनी हैं जो प्रॉड पाऊंजी नहीं तो मतलब फित हूंगा मगर मज़ा कोड़ाई ठीक है तेन बोतल हो गया दो लिम के दिये कोग का बड़ा पर मोट नहीं कर रहे हैं तासरे यह नहीं परे रखी सी तप आजी तुसी उत्ते रख दिखा रहे हैं दुनिया नूग कोग पी ओ कोग नहीं पीना अगलो जी होन चल लेने जार मड़ा मुटा वरकाउट गार नंब जारा चकनी ओके जी ठीक है मिलते हैं आप और जाके ठीक है वहां पर जाके मिलते हैं अच्छा जी साब कुछ हो गया केले से भी लेके होना नाड़ नाए तोड़ा रिकावरी जी रहे ठाके जाना तेट खला गदी तो साब तो पहला ग्रॉंट चे पहुंच गया जिदा आपां साब तो पहला की करना एदा गामा साब तो पहला रोल करो बौड़ी जंगी तरह स्प्रेचिंग करो खुले बसलता ने मेरे पाद आनी खुलने के नहीं आपको खोल दे हम मसला में ओपन यूए बटी अब तो पहला लग तो शुरू करांगे लोल बैक तो रोल करना बस प्रेच नहीं का ना रोल कट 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 पताफ देने करें अरे इस तरीक के राल है लेक्स इनों भी गाला है हमस्टेंग थाइज एदा करना है कोछ लोग एदा करियां दे हैं यह पसले लगी है यह दे वीट दो ताई है मसला लूज होगा न खगर और असमाल कर दो जैं लोगें लिक दो करें लिएज सेम दूँज नुुके सेम दूजी कर सक्षम होगा कर्कर दे दूजु प्युडे Set, okay. तर मेलदा ना में Vlog जेकपो रहे. आदया हस्की आपना. हस्की अँघ कही हुआ? हस्की हुआ? हड़ा पयाई लेगे जेमें वेज़ेश. आद जागे. इन्हों गैने इंडियन हस्की. जाल भाउत मांब भै. हां जी. यह जी चाह, पीओ चाह पादो गा, बतलब बार्म आपके लिए पीघिया प्रावा, कि ते आयना संज़ लो पद नहीं की है, जिदा एक सिंगर्रू चाह चाही थी हूंती ना, कौन तो पहला इता मिन्नू भी चाही चाही थी है, क्योंकि चाह देश की ही ना, बारों चाह लेके हैं, यह पीणी है, पीओं के बोड़ी माड़ी जिवार मापको फेबदा उड़ागे, रोलिंग, स्ट्रेचिंग, मॉबिलिटी कार लाई है, वो थेरा मेंटनल थोड़े जाप अंगा लेना आपका, आहा, मिजा रहे, बहुत तकड़ी चाह पना होदा है, आज मैं डीएवी ग्राउंड चेहां चलंदर, इथे ट्रेनिंग कर नहीं है, बड़े देन होगे, प्रो नहीं लाई, इस ग्राउंड चे खास कर नहीं लाई, तो कादे उपर ग्रासी ग्राउंड है, फीलिंग लेनी चाहिए है, समान तुसी देख सागे, मेरे आइरन पर नहीं है, जो आपको नहीं बता है, वो सब की वीडियो बनाऊंगा, जो आपको नहीं बता है, वो सब की वीडियो बनाऊंगा, जो आपको नहीं बता है, वो सब की वीडियो बनाऊंगा, जो आपको नहीं बता है, वो सब की वीडियो बनाऊंगा, जो आपको नहीं बता हिंदीच बोल लें था कि समझ आजे पंजाबी राड़े समझ दार रहे हैं वो समझ लें कि कह रहे हैं सास्री कार आगे जाना जाए ताटे कूंत लाना यह मैं पर ताटे ते वह नी जाल दा भई रहां दो आरको वीडियो बना रहे हैं अब आप उन जाल ली गए मिन वह दो म कर रहे हमें भी तेज करनी है आपको कोई जरूरत नहीं है हाँ करने की जरूरत है बढ़ तेज तेज नहीं सलो सलो यह उपर वाली होगी इटर्नल रोटेशन होगी डबल बैंड के साथ और मेरे पीछे कोज साब गूं रहे हैं इनको ठांड लग रही है एंड उसके बाद एक्सटर्नल रोटेशन ठीक है तो नेक्स्ट हो जाएगी स्टार्ट यह बहुत कंपलसरी एक्सरसाइजिस हैं शोल्डर को प्रॉपर वार्म अप करती है ठीक है इससे पहले मैंने स्ट्रैशिंग वगएरा करवा ली है मॉबिलिटी करवा ली है रोलिंग वगएर आपके स स्टार्ट कर देंगे ठीक है उक्के रपोट है अब चली पैगिंग होने हमारी ग्रेप पोडर लगा लिया तो लड़के को बनो साही डट जा अब को साब ने चैक करी थो लेस्ट एंडिंग थो मतलब फेट है काम अपने को साब मतलब मेरे बड़े बाई मेरे बड़े दो दीरे दीरे से फीलिंग ले लेगे आपको अगे मिलेगी आप पाउस करकर के देख लेना मेरी पावर पोजीशन जो भी आपको चाहिए होगा वो आप चेक कर सकते हो ठीक है यह लड़का अगे उसको बोलड़ों को साइड अट जा जन उसके बाद थ्रो स्टार्ट करू जिनके पेन होता है क्यों पेन होता है क्योंकि जैवलिन हाई नहीं रखते है आप चेक करो मेरी जैवलिन के हाइट चेक करो और अपनी जैवलिन की हाइट चेक करना अब कितनी हाइट का मतलब आगे हाइट नहीं हाइट का मतलब पिछे से उठाके रखना हाइट उसको बोल जाए तो इसको explain कर रहा था आगे से ये भी try कर रहा था उसको बोला okay पहले से ठीक है थोड़ा elbow बेन है उसके okay next आप चेक करो कि मैं कितनी उपर रखे दीरे-दीरे से थ्रू करना हूं left side से भी चेक कर सकते हैं आप पैगें कि अंदर power position इतनी अच्छी नहीं आएगी but इसके अंदर जो हम कर रहे हैं वो चीज clear दिखेगी आपको कहां बोड़ी पीछे रख रहा हूं हाथ उपर रख रहा हूं और देन थ्रू कर रहा हूं ठीक है यह compulsory exercise यह पीछे से भी चेक कर लाँ बस उड़ा दी और आगे लाइन में आपको द्यान रखना है इस चीज का कि आप कि हेप वर्क करें पैर वर्क करें एंड जैविलिन की लाइन सही रहे वो चीज जरूरी है जो मतलब आपको गलती नहीं करनी आपको पैगिंग के अंदर जितनी पैगिंग अच्छी होगी स्टार्टिंग जितनी अच्छी होगी उतना best रहेगा काँ अब आफ्टर पैगिं क्या दो पार वन जी से थो नहीं करी भीकॉस पहला देन था तो अब मैं इसमें कहर किया रहा हूं बोडी पिछे रखी हाथ उपर रखा अब अंदर आगा वन स्टाप से कर नी परे स्रेंडिंग कर ली आट थो अब बन स्टाप से इज जिए अब बॉतल तो इंग बॉतल ज सकते हैं यह सारी जीज़ें बीच में हाफ रन वैसे भी करूंगा लेकिन अब भी नहीं पहले उससे पहले थ्रो कर लूँ या 600 ग्राम का ऐरन बोल ठीक आप लोग समझो मैं कर कह रहा हूं उस चीज़ को जब तक समझो के नहीं तब तक कुछ कुछ पैदा नहीं है और पीछे है हाप लेप चल रही है अब लेफ्ट साइड से भी आप देख लेना ठीक है आपको हर साइड से इसलिए दखा रहा हूं ताके पावर पजीशन आप अच्छे से देख भाओ मेरी और वही बढ़ने जरूरी है इसमें अब बोलोगे कि आप फास्ट के उन्हें मारे में फास इसके बाद ये एक करने के बाद थ्रो दूसरी स्टार्ट कर दूँगा थक के बैठ गया मतलब थोड़ा खतम हो गया श्रीर अब आजे हाफ रन्वे से हाफ रन्वे मीन्स जो आपका वो देखो नीचे डिसकस पड़ी है न वो मेरा चेक मारक है बस एक दू स्टेप लेके और यह से क्रॉस बन स्टार्ट कर दिए और प्यार इसे फूरो करके फॉलो घूरो एक स्टेप इक अब समझलो वहान पर मैं लेफ्ट प्याले किया रहाँ डिसकस की उपर और एक रोस खोल रहाहं अर ब्लॉक और ऐक सामने अीजß है Thai एक स्टेप अब आगए जैवलिन की तरफ आफ रनवे से इजी जैवलिन के अंदर मैंने बिल्कुल एफ़र्ट नहीं लगाया बस कोशिश करिए टेक्निक से जितनी कर सकूं जितनी अच्छी लाइन दे सकूं जितनी बोड़ी पीछे रख सकूं यह जितनी पावर अच्छी आपको लगता हो का भाई बहुत दूर मार दूर की बात नहीं है बात है यहां से पावर पोजिशन की कोशा भी अबतारे यह कि तरह शोल्डर थोड़ा टाइट फील हो रहा है तो उसके लिए मैं थोड़ी स्ट्रेंथ कर रहा हूं यह कोशा बीच में देखना आप बैंड क के साथ वह एक चीज करवाएंगे जिससे चेस्ट निकल के बाहर आएगे और शोल्डर पीछे पड़ा रहेगा ओके साथ में दूसरा लड़का भी थ्रोड़ सेशन कर रहा है उनका थोड़ा गुड़ थ्रोड़ सेशन था विकॉज अफ कॉंपेटिशन अपना यह इजी है है बस हाफ रनवे टाइप यह थ्रो ऐसी कुछ नहीं कि आल उट यह कुछ ऐसा है कि चेक करते रहा है कर के रहा हूं इजी वे में आके दीरे से शोड़ दी इजी वे में आके दीरे से शोड़ दी कोई ज्यादा एफर्टलस थ्रो ठीक है आप लोग यही चीज समझो बसाथ लंबा रहे लास्ट में निकाल निकाल के मारते हो इजी एजी है कि अब आके बीच में फिर से आईरन वॉल देखा मैंने बूला है छे से आप थरो वो छे से आप थरो यह क्योंकि ये 600 ग्राम है वो 800 ग्राम है इसका अलग रोल है दोनों का अलग अलग रोल है तो कोशिश करो अगर आप आफ सीजन कर रहे हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं बीच में एड़ करके अब आइरन बॉल लड़कों को बोलता हूं क्या करना है सार आइरन बॉल में मेरी क्या बारी अब आगी वही शोल्डर वाड़ी जो मैं टाइट कर रहा था तो डिसकेशन कर रहे थे हो क्यों राये टाइट तो अब बोलेंगे नहीं सेटिस्वाइड नहीं होए कोई और लड़का पकड़ेगा डेमो दिया उसने मुझे देखो छोटी लड़के ने मुझे समझाया अब को साब खुद से होगे शुरू यह यह देखो शोल्डर निकालने लग गए समझे हमने इतनी तेज तेज निकाल लिया आप स्लो में वन एक्स पे चला के देखना अब बीच में थ्रो दो बार करने के बाद यह उसके बार फिर से रवड़ कीचनी यह रवड़ होगी शुरू हिप चल रही है देखो और साथ में वो पॉंप पॉंप पॉजीशन चल र आल आउट स्रो करते रहना है जाँ जटके मारते रहना उसके बाद मैंने क्राई फिर से शूल्डर स्ट्रेचिंग यह वाड़ी आप चैक कर सकते हो हाथ क्लोज करवाके अब फिर से नीचे ताकि मेरा शूल्डर सर्जरी वही है तो रेंज आफ मोशन अच्छे से बन नहीं बाता तो मैं रेंज आफ मोशन अच्छे से बनाने के लिए यह सारी स्ट्रेचिंग वगरा कोशिश करता हूँ और करूं ठीक है व्लॉग मेरा खतम जाए तो बहुत अच्छी बात है अगर आप आफ सीजन में है तो आफ सीजन के अंदर यह होती है चीज़ चंगा जी सास्री काल सारे आनो टेक कैर बस कोशिश करो यह चीज को फॉलो करो और अच्छे से करो टेक कैर